सबसे पहले पढ़ेंगे लिंग की परिवाज़ा लिंग की परिवाज़ा सब्द का बहर रूप शब्द का बहर रूप सब्द का बहर रूप जिससे किसी वैक्टी बस्तू या प्राणी या प्राणी या प्राणी ये किस्त्री वर पुरुज जाती का बोध मोई उसे लिंग करते हैं उसे लिंग करते हैं देबल अपने परिवासा में लिखा है कि लेगी की परिवासा क्या होती है सब्द का वहर हो जिससे किसी बैटी मस्तूम या प्राणी के इस्त्री और पुरुष होने का वहाँ हो यानि कि वह इस्त्री है या पुरुष है उसे क्या करते हैं लिंग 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 करते हैं और दूसरा है इस्त्री लिए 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 दो परका लिए अपने पॉर्लिंग और इस्त्री लिए सबसे पहरे लिए पॉर्लिंग की परिवासा की पॉर्लिंग क्या होते हैं पॉर्लिंग की परिवास आए वे शब्द जो पूरुष जाती का बोद कराते हैं यानकि उनको पढ़ने पर अपन को क्या पता लगना चाहिए कि यह पूरुष जाती का है जैसे उदारन के लिए लिखेंगे जैसे अपने लिचे लड़का पता लगना है इसको पढ़ते ही कि यह पूरुष जाती का है लड़का राजा घोड़ा बक्रा आगी अंब तया है और आपक समझ में सबसे कणे अपने पूरुष जाती का बोOR कराते हैं जैसे उन्हें क्या कहते हैं नगका लड़का राजा गोडा बक्रा आगी इनको पढ़ने पर ये पता लग रहे है कि यह फूरूज जाती कि तो किसके अंदर गता हैं यह फूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूर इस्त्री जाती का बोद कराते हैं उन्हें इस्त्री लिंग करते हैं क्या करते हैं उन्हें इस्त्री लिंग करते हैं इस्त्री लिंग करते हैं जैसे उदारान के लिखेंगे, जैसे अपने यहां पर लिखा लड़का, तो लड़का पुर्लिंग में आता है, तो इसके इस पर लिख क्या बन जाएगा? लड़की, और राजय का राणी, बोड़ा का भोड़ी, बक्रा का बख्री, आदी, तो अपने को आराब समन्ना रहा है, कि पुर्लिंग बेशब्द होते हैं, जो पुरूज जाथी का बोड़ कराते हैं, जैसे लड़का, राजा, बोड़ा, पक्रा, आदी, और इसके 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 बोड़की, बोड़ी, बक्री, आदी, तो इसे अपन को देखते हैं पता चल जाते है कि को सासथ गूलिंग में हैं और को सासथ इसके में हैं, जैकिर अपनको क्या याद होना चाहिए उसकी, डेफिनेसी हमार्ण चाहिए, परीबता याद होना चाहिए, तब हम को यह सम समझ पहलेंगें, और नहीं आएखा,